हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग को अपने YouTube channel Balram IAS academy में और मैं हूं आपका साथी बलराम। और आज हम लोग फिर से पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका नाम है भारतीय संविधान। और दोस्तों आपको बता दें कि आज हमारा Indian Constitution का ये तीसरे पार्ट है। और इससे पहले आपको बता दें कि मैंने Indian Constitution से जुड़े दो वीडियो अपलोड कर दिए हैं। अगर आप लोग उन दोनों वीडियो को नहीं देखें तो सबसे पहले मेरे प्ले लिस्ट में जाइए और उन दोनों वीडियो को आप लोग आसानी पूर्वक देख सकते हैं। तो चलिए आज का हमारा जो तीसरे टॉपिक है, भारतीय संविधान का तीसरा टॉपिक ये है और तीसरे टॉपिक में कौन-कौन से प्रश्न बनते हैं एग्जाम में उसको हम लोग देखते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए प्रश्नों की ओर हम लोग बढ़ते हैं। आपका प्रश्न कह रहा है दोस्तों कि भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? सर्वोच्च सेनापति, सर्वोच्च सेनापति कौन होता है भारतीय सेनाओं का? तो आप लोग सभी को पता होगा दोस्तों कि हमारे देश में तीन प्रकार की सेना होती है, जल, थल, वायु। जल सेना, वायु सेना और थल सेना। सभी का जो सेनापति होता है वो कौन होते हैं? राष्ट्रपति। तीनों सेनाओं का जो सर्वोच्च सेनापति यानी सबसे जो ऊंची मालिक होता है वो कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। ठीक है, सर्वोच्च सेनापति हमारे देश का जो सेनाएं हैं उस सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति। चलिए आगे की ओर, आगे का हमारा प्रश्न क्या बनता है। अब कहता है कि किस अनुच्छेद के द्वारा 6 वर्ष से 14 वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार माना गया। यानी कि एक अनुच्छेद है दोस्तों, उसमें यह बताया गया है कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क, निःशुल्क शिक्षा दिया जाएगा और अनिवार्य शिक्षा दिया जाएगा। तो वो अनुच्छेद कौन सा है दोस्तों? तो अनुच्छेद, अनुच्छेद 21 है दोस्तों। अनुच्छेद 21 में यह वर्णन किया गया है, यह बताया गया है, यह अधिकार दिया गया है कि 6 से 14 प्रत्येक बच्चे, चाहे वो किसी भी समुदाय का हो, चाहे वो किसी भी जाति का हो, 6 से 14 वर्ष के बच्चों को मूल मूल रूप से शिक्षा दिया जाएगा और निःशुल्क शिक्षा दिया जाएगा और अनिवार्य शिक्षा, यानी 6 से 14 वर्ष के बच्चों को बिल्कुल शिक्षा फ्री मिलेगा और एकदम जरूरी मिलेगा, यानी शिक्षा मिलना बिल्कुल जरूरी है। यह वर्णन किया गया अनुच्छेद आपका 21 में। और 21 में कौन सा पार्ट में? 21 के ए में यह वर्णन किया गया है कि 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा दिया जाएगा। ठीक है, चलिए ये हमारा अधिकार है, ये हमारा मानवाधिकार है। चलिए अब कहता है भारत का नियंत्रक एवं महालेख परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो आप लोग सभी को पता होगा कि नियंत्रक, नियंत्रण एवं महालेख, नियंत्रक एवं महालेख जो परीक्षक होता है, महालेख की परीक्षक होता है, उसका नियुक्ति कौन करता है? तो ये पिछले वीडियो में बता चुके हैं, राष्ट्रपति करता है। कौन करता है? नियंत्रक एवं महालेख की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। चलिए आगे के प्रश्नों की ओर। आगे का हमारा प्रश्न क्या बनता है? कहता भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस देश से लिया गया है? ये भी प्रश्न पिछले वीडियो में बताए थे कि मूल कर्तव्य है जो भारत के जो संविधान में जो ऐड किया गया है वो मूल कर्तव्यों को लिया गया है, रूस से लिया गया है। मूल कर्तव्यों को कहाँ से लिया गया दोस्तों? भारतीय संविधान में तो रूस से लिया गया है। चलिए आगे की ओर। आगे का हमारा प्रश्न क्या कहता है? कहता भारत में राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है? यानी भारत में जो राष्ट्रपति होता है वो आपातकाल की घोषणा कर सकता है, तो किस अनुच्छेद के द्वारा कर सकता है? तो आपातकाल की बात करें दोस्तों तो आपातकाल लागू करता है राष्ट्रपति, और किस अनुच्छेद के द्वारा दोस्तों? तो आप लोग सभी को पता होगा कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के द्वारा, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के द्वारा यह राष्ट्रपति को अधिकार दिया गया है कि वो अपने देश में आपातकाल घोषित कर सकता है। चलिए आगे की ओर। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में आपातकाल घोषित करने की प्रावधान दी गई है। कहता पहले वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया, इसके अध्यक्ष कौन थे? वित्त आयोग का जो गठन किया गया था, वित्त आयोग का गठन किया गया था, सबसे पहला जो वित्त आयोग है उसका गठन किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, इसका अध्यक्ष कौन है? तो आपको बता दें दोस्तों कि इसका जो अध्यक्ष है उसका नाम है केसी नियोग। कौन सा दोस्तों? केसी नियोग। कौन सा दोस्तों? केसी नियोगी। केसी नियोगी यानी पहला हमारा जो प्रथम वित्त आयोग उन्नीस सौ इक्यानवे में बना था, उसका जो प्रथम अध्यक्ष था वो कौन था? तो केसी नियोगी। केसी, केसी नियोगी। कौन सा दोस्तों? केसी और नियोगी, ये प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। चलिए आगे की ओर। आगे का हमारा प्रश्न क्या बनता है? आपसे पूछ रहा कि किस उच्च न्यायालय में सर्वाधिक संख्या में न्यायाधीश कार्य करते हैं? तो कहाँ का एक उच्च न्यायालय है? उच्च न्यायालय, किस उच्च न्यायालय में सबसे अत्यधिक न्यायाधीश काम करते हैं, यानी कि सबसे अत्यधिक जज है, तो कौन सा न्यायालय है दोस्तों? इलाहाबाद का जो न्यायालय है वहाँ पे सबसे ज़्यादा जज काम करता है। ठीक है, इलाहाबाद का जो न्यायालय है, इलाहाबाद का जो उच्च न्यायालय है, वहाँ पे बहुत सारा जो जज है, न्यायाधीश है, वो कार्य करता है। चलिए ये भी प्रश्न क्लियर हो गया।
अब कहता है राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? राष्ट्रपति पे अगर आपको चुनाव लड़ना है राष्ट्रपति पद का, तो राष्ट्रपति का चुनाव का जो पद होता है, राष्ट्रपति पद का जो चुनाव होता है वो किस रूप से होता है? तो आप लोग सभी को पता होगा दोस्तों कि राष्ट्रपति पद के लिए जब कोई व्यक्ति चुनाव लड़ता है तो उसका चुनाव कैसे होता है दोस्तों? तो एकल संक्रमण और अप्रत्यक्ष, एकल संक्रमण और अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष मतदान के द्वारा, एकल संक्रमण और अप्रत्यक्ष मतदान के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। एकल संक्रमण और अप्रत्यक्ष मतदान के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। चलिए आगे की ओर, आगे का हमारा प्रश्न क्या बनता है? आगे का हमारा प्रश्न क्या है दोस्तों? तो क्या है, कहता भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति की बात करें दोस्तों तो ये बच्चा को भी पता है प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। और प्रथम महिला प्रधानमंत्री तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की बेटी का नाम थी, क्या नाम था? इंदिरा गांधी, ठीक है। तो प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, ठीक है, श्रीमती इंदिरा गांधी। चलिए आगे की ओर। कहता राष्ट्रपति कार्यकाल की अवधि कितनी होती है? तो चाहे राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, प्रधानमंत्री हो, सभी का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष का होता है दोस्तों। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, कोई भी मंत्री हो हमारे इंडिया में, सभी का जो कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का होता है, ठीक है। लेकिन इंदिरा गांधी जिस समय प्रधानमंत्री बनी थी तो उस समय ये अपने कार्यकाल को छः वर्ष कर दी थी, ठीक है। अपने प्रधानमंत्री पद को कार्यकाल को छः वर्ष कर दी थी, फिर उसको चेंज कर दिया गया था और पाँच वर्ष ही कर दिया गया। <coughs> सॉरी। अब कहता संविधान में मूल कर्तव्य की संख्या कितनी है? तो संविधान में जो मूल कर्तव्य है, कितना मूल कर्तव्य है दोस्तों? तो मूल कर्तव्यों की संख्या दस है। संविधान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है दोस्तों? दस है। और इस मूल कर्तव्यों को कहाँ से लिया गया था? तो यहाँ पे हमने बताया था कि मूल कर्तव्यों को रूस से लिया गया है, ठीक है। चलिए आगे की ओर। कहता भारतीय संविधान किस दिन लागू हुआ था? तो भारतीय संविधान लागू हुआ था किस दिन दोस्तों? संविधान कब लागू हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। बना कब था? तो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को बनकर तैयार हो गया था। लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। संविधान को बनने में कितना टाइम लगा था? तो दो वर्ष ग्यारह माह और 18 दिन लगा था। तो ये सब जो छोटे-छोटे क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग नोट करते चलोगे, यहाँ से प्रश्न बनता है। चलिए आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं।
तो ये सब सारे प्रश्न महत्वपूर्ण है, आप लोग बिल्कुल भी इसे मिस ना करें, नोट करते चलना है प्रश्नों को, आप लोगों को कॉपी में नोट बनाते चलेंगे। और जब हम प्रश्न बोलते हैं उस समय वीडियो को पॉज करके लिख लिया कीजिए, या फिर आप पॉइंट, आपको पॉइंट से क्वेश्चन बनाने आता है, जैसे हम पॉइंट से क्वेश्चन बना लेते हैं तो उस तरीके से आप लोग भी कर सकते हो, पॉइंट से ही क्वेश्चन बना लोगे, ठीक है। चलिए चलिए अब कहता है कि जम्मू कश्मीर राज्य को किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ? तो अभी हाल ही में अनुच्छेद तीन सौ, अनुच्छेद 370 के तहत उसको ए, क्या किया गया दोस्तों, विशेष राज्य का दर्जा दिया गया। जम्मू कश्मीर को किस राज्य के, किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ? तो अनुच्छेद 370 के द्वारा। अब कहता उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितना होता है? तो उच्चतम, उच्चतम जो न्यायालय होता है, यानी हाई कोर्ट का जो जज वगैरह होता है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट वगैरह का जज वगैरह होता है, उसका जो न्यूनतम जो उच्चतम जो न्यायाधीशों का जो कार्यकाल कितना होता है, कहता है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितना वर्ष का होता है? तो पैंसठ वर्ष तक। पैंसठ वर्ष के बाद वो रिटायर हो जाता है, पैंसठ वर्ष के बाद उसको रिटायर कर दिया जाता है। चलिए आगे की ओर। अब कहता है राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकालीन घोषणा किन परिस्थिति में कर सकता है? यानी कि राष्ट्रपति है जो देश में आपातकाल किस कंडीशन में लगा सकता है, किस कंडीशन में घोषणा कर सकता है, किस कारण से? तो किस कारण से? युद्ध के कारण, युद्ध के कारण अगर देश में युद्ध चल रहा है तो आपातकाल, बाह्य आक्रमण के कारण यानी कोई देश बाहरी देश आक्रमण कर रहा तो, फिर शस्त्र विद्रोह में, शस्त्र विद्रोह में यानी कि लड़ाई झगड़े के मामले में देश में आपातकाल लागू किया जाता है। या तो युद्ध होगा तो, या बाहरी आक्रमण होगा तो, या शस्त्र विरोध होगा तो, ठीक है, शस्त्र विद्रोह होगा तो, ठीक है, शस्त्र विद्रोह होगा तो राष्ट्रीय आपातकाल घोषणा कर सकता है। और राष्ट्रीय आपातकाल घोषणा करने का हक किसको है? तो ये राष्ट्रपति का है। चलिए कहता नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। कौन होता है दोस्तों? प्रधानमंत्री। नीति आयोग का, नीति आयोग का जो पदेन अध्यक्ष होता है वो प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री है, ठीक है। नीति आयोग का जो पदेन अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। चलिए आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। हमारा आगे का प्रश्न क्या कहता है? कहता पंचायतों के चुनाव हेतु निर्णय लेने का अधिकार किसे है? पंचायतों का जो चुनाव होता है उसका निर्णय कौन लेगा? पंचायत का चुनाव के बारे में, पंचायत का चुनाव के बारे में निर्णय कौन लेगा? तो चुनाव जो अध्यक्ष होता है, चुनाव संबंधी जो भी निर्णय लेना है कि क्या चुनाव चिन्ह देना है, कितना वोट चाहिए, ये सब चुनाव अध्यक्ष करता है, ठीक है। चुनाव आयोग या चुनाव अध्यक्ष, चुनाव आयोग, ठीक है। चलिए, कहता किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में, धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? कोई भी जो विधेयक होता है उसको धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो ये आप करता है, आपका करता है लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो करता है। लोकसभा अध्यक्ष जो होता है वो किसी भी विधेयक को धन विधेयक घोषित करता है। चलिए, कहता है राज्यसभा की अधिकतम संख्या है, हमारा जो देश है इंडिया, उसमें राज्यसभा का जो अधिकतम संख्या है वो कितना है? तो राज्यसभा की जो अधिकतम संख्या है वो 250 है, ठीक है। राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितना है? 250 है। कहता है संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत में वित्तीय आपात की घोषणा कर सकता है? भारत में वित्तीय आपात अभी भी एक भी बार नहीं लगा है। भारत में वित्तीय आपात अभी तक एक भी बार नहीं लगा है, लेकिन ये घोषणा किस अनुच्छेद के द्वारा किया जा सकता है? तो अनुच्छेद 360 के तहत, अनुच्छेद 360 के तहत भारत में वित्तीय आपातकाल घोषित किया जा सकता है, लेकिन अभी भारत में एक भी बार वित्तीय आपातकाल घोषित घोषित नहीं किया गया है। चलिए आगे की ओर। कहता भाषा के आधार पर गठित भारत का पहला राज्य कौन है? भाषा के आधार पर गठित भारत का पहला राज्य, भाषा के आधार पर, भाषा के आधार पर जो पहला भारत का जो पहला राज्य का निर्माण हुआ था वो राज्य का नाम है आंध्र प्रदेश। कौन सा प्रदेश दोस्तों? आंध्र प्रदेश है जो भाषा के आधार पर इसका निर्माण किया गया था, ठीक है। इसका गठन भाषा के आधार पर किया गया था आंध्र प्रदेश का। विधानसभा के वर्ष में कम से कम कितने अधिवेशन होना जरूरी है? तो विधानसभा का जो वर्ष होता है उसमें कम से कम कितने बार अधिवेशन? तो कम से कम दो बार अधिवेशन तो होनी ही चाहिए। कम से कम दो बार अधिवेशन होनी चाहिए विधानसभा के वर्ष में। अब कहता तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन आधारित है। तिहत्तरवां जो संवैधानिक संशोधन है वो किस पे आधारित है? तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन है वो किस पे आधारित है? तो वो है पंचायती राज से जुड़े, पंचायती राज से जुड़े जो संशोधन किया गया है वो तिहत्तरवां संविधान संशोधन में हुआ था, ठीक है। पंचायती राज से जुड़े जो प्रावधान किया गया है वो तिहत्तरवां संविधान संशोधन में किया गया है। चलिए, कहता लोकसभा और राज्यसभा के दो अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतर होता है? लोकसभा एक तरफ लोकसभा और एक तरफ राज्यसभा, ये दोनों के अधिवेशनों के बीच में कितने समय का अंतर होता है? तो ये होता है आपका छः माह का अंतर होता है। ठीक है, कितने माह का अंतर होता है? छः माह का अंतर होता है लोकसभा और राज्यसभा का जो अधिवेशन होता है उसके बीच में। अब कहता है भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? संघ की कार्य, संघ, संघ की जो भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका होता है उसकी शक्ति किसमें होती है? तो संघ की कार्यपालिका का जो शक्ति होता है वो राष्ट्रपति में होता है। किसमें होता है दोस्तों? संघ की कार्यपालिका की शक्ति किसमें होता है? तो राष्ट्रपति में होता है। किसमें होता है? राष्ट्रपति में होता है। संघ की कार्यपालिका का जो शक्ति होता है वो किसमें होता है? राष्ट्रपति में होता है। चलिए आगे की ओर, हमारा आगे का प्रश्न क्या कहता है इसकी ओर जरा हम लोग बढ़ते हैं। कहता है राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा और राज्यसभा में मनोनीत किए जाने वाले सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो राष्ट्रपति द्वारा जो मनोनीत की जाने वाले सदस्यों की जो संख्या है वो दो है। राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्यों की संख्या कितनी है दोस्तों? तो दो है। चलिए आगे की ओर। तो दोस्तों आज के लिए हम लोग इतना ही प्रश्नों को देखेंगे, आज हम लोग सिर्फ इतना ही प्रश्नों को देखेंगे। तो आप लोग इन सारे प्रश्नों को क्या करेंगे कि कॉपी में नोट करेंगे और उसको अच्छे से रिवाइज एक बार ज़रूर करेंगे, ठीक है। और कोई भी प्रश्न में अगर आपको लगता है कि डॉट है, आपको ये प्रश्न पूछना चाहिए, तो आप लोग बेहिचक कमेंट में, कमेंट बॉक्स में उस प्रश्न को डालें, मैं उसका आंसर ज़रूर आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं फिर अगले एपिसोड में। तो अगर वीडियो मेरा अच्छा लगता है तो जो बच्चे नए हैं वो सब्सक्राइब करेंगे चैनल को और लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट में ज़रूर बताइए कि कैसा लगा हमारा आज का क्लास। फिर हम लोग मिलते हैं अगले एपिसोड में। हमारा संविधान का जो चौथा लेक्चर, ये हमारा संविधान का तीसरा लेक्चर था। फिर हम लोग मिलते हैं अगले एपिसोड संविधान का चौथा लेक्चर में। तब तक के लिए आप लोग स्वच्छ रहे, सुरक्षित रहे और खूब जमकर पढ़ाई करें। जय हिंद।